दोस्तों परधान मंत्री आबास योजना के फारम आनलाइन अपलाई होना स्टार्ट हो चुके हैं अगर आपने अभी तक अपने फारम को आनलाइन अपलाई नहीं किया है तो किस तरह से आपको अपने परधान मंत्री आबास यौजणा के फारां को अंलाइन अपलाई करना है, तो इस वीडियो को देखकर आप घर बैठे यांपने अपने मिद्थ का को ओप्रास है, तो आज इस वीडियो को पूरा देखना थाकि आपको उच्छे से समझ में आ सक तो परधान मंत्री आबास योजना के लिए आपको फारम आनलाइन अप्लाई करना है तो आपको सबसे पहले परधान मंत्री आबास योजना के dashboard पर आ जाना है यहाँ पर आपको apply for PM A by U 2.0 इस तरीके से आपको आनलाइन अप्लाई वाले option पर क्लिक कर देना है जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने प्रधान मंत्री 2.0 आवास योजना आरवन इस तरीके से option देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको apply for PM A by U 2.0 इस तरीके से option देखने को मिलेगा इस पर आपको क्लिक कर देना है फिर आपको यहाँ पर instruction for the user यहाँ पर आपको पढ़ लेना है और यहाँ पर आपको click to proceed वाले option पर क्लिक कर देना है जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने document required का कुछ option देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नीचे आवैसक दस्तावेज आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए परिबार के सदिश्यों को आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास एक income certificate होना चाहिए जात परमार पत्र होना चाहिए और आपके पास जो भूमी दस्तावेज है वो होने चाहिए अगर इतने document आपके पास होते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ पर proceed वाले option पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी annual income को फिलब कर देना है उसके बाद यहाँ पर हमें तीन option देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर फस्ट वाला option है कि अगर आपकी घुद की जमीन है उस पर आपको अपना आवास बनाना है तो इस वाले option पर क्लिक कर देना है अगर आपने उस जमीन को खरीदा है या purchase किया है तो आपको इस वाले option पर क्लिक करना है यहाँ पर तीसरा option है अगर आपने उस जमीन को loan में लिया है या किस्तों पर लिया है इसी तरह से लिया है तो आपको इस वाले option पर क्लिक कर देना है तो इस वाले option पर हम क्लिक कर दे कि आपने अगर 20 वर्सों में किसी सरकारी हाउस scheme का लाब लिया है तो आपको yes कर देना है अगर आपने कोई लाब नहीं लिया है तो यहाँ पर आपको no कर देना है तो यहाँ पर eligibility चेक वाले अप्शन पर जब हम click करेंगे तो इस तरह से हमारे सामने farm open हो जाएगा यहाँ पर यहाँ पर हमें अपना नाम फिलप कर देना है इसी परकार हम इसको नीचे स्क्रोल करेंगे फिर यहाँ पर term and condition वाले अपसर पर click कर देंगे और यहाँ पर जरनेट OTP पर click करेंगे तो जैसे हैं आप जरनेट OTP पर click करेंगे तो जो आपका आदार से registered mobile number है उस पर OTP को अधार में वह open हो गया है यहाँ पर आबेदक का नाम देखने को मिल जाएगा जो आधार में registered होगा वह automatic यहाँ पर उठा लेगा इसी परकार जो आबेदक है उसका अधार number देखने को मिल जाएगा पर यहाँ पर उसका पनकार number है तो फिलप कर देना है नहीं यह तो इसको पिर उसके बाद यहाँ पर अपने पिताजी का नाम को फिलप कर देना है, फिर यहाँ पर पिताजी के अधार कार्ट की संक्या को फिलप करना है, और उसी प्रकार यहाँ पर अपने अधार कार्ट के अनुसार अपनी माता का नाम फिलप कर लेना है, फिर उसके बाद यहाँ आपको select कर लेना है कि आप employee हो या not employed हो labor हो जिस परकार से आपका status हो उसको select कर लेना है तो यहाँ पर हम labor वाले option पर click कर देंगे इसी परकार आपको अबेदक का website select कर लेना है तो यहाँ पर click करके उसके website को select करेंगे फिर उसके बाद यहाँपर जो आबेदेकर के उसकी qualification को select कर लेना है तो जो भी उसकी education है उसको उसी के अनुस् avait select कर सकते हो तो उसके बाद यहाँपर हम लीचे scroll कर लेंगे फिर उसके बाद यहां पर परिवारिक सिरेडी जो आप से यहां पर पहले पूछा गया था, वो हमने सिलेट कर लिया था पहले ही, उसके बाद यहां पर पूछा गया क्या परिवार के पास भारत में कहीं भी प्रका मकान है, तो उसको मैंने नो कर दिया था, उसके बाद जो परिवारी बार्षी का है वो हमने यहां पर फिलप कर दी थी आय परमाडपत्र के अनुसार उसके बाद यहां पर अपने आय परमाडपत्र की कोपी को स्केन कर लेना है और उसको यहां पर अप्रोट कर देना है तो यहां पर आपको अपने धर्म को सिलेट कर लेना है तो यहा टो अगर आप इस योजना चेत आते हो तो इसको इहाँ कर दीजिये, अगर नहीं आते हो तो इसको No.Wal момент पर e dire आपकर कलिक कर देना है, तो आपकी detail थी वो complete हो चुकी है, उसके बाद हमें यहाँ पर अपने परपको अपने गली महुले का नाम फिलप कर देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना state select कर लेना है, फिर उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको अपना district select कर लेना है, फिर अपने सहर का नाम फिलप कर लेना है, उसके बाद यहाँ पर अपना code को current address same है तो यहाँ पर आपको tick कर देना है जब आप इस पर tick कर दोगे तो आपका जो इधर flip होगा वो same to same इधर भी flip हो जाएगा तो इस परकार आप अपने permanent address और current address को same to same flip कर सकते हो अगर आपका same है तो इसी परकार आपको अपने आवास निर्माण इस तलका इस्थाई पता दे जाएना है यहाँ पर आपको जिस परकार आपने उपर flip किया था address को उसी परकार यहाँ पर अपना मकार नंबर flip कर देना है फिर आपको अपना राज select कर लेना है इसी परकार अपने सहर को select करेंगे फिर यहाँ पर आपको अपना मवाल नंबर फिलप कर देना है और जो भूमी आपकी है उसके दस्ताबेज को यहाँ पर आपको अप्लोड कर देना है जब अपने भूमी के दस्ताबेज को आप अप्लोड कर दोगे उसके बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है तो जो आपका current address और permanent address same है तो पर हमसे पूशे जाता है बरतमान सहर का स्वे में कितने बरसों से आप रह रहे हो तो उसको यहां पर सिलेट कर लेना है जितने बरसों से आप जिस सहर में रह रहे हो जहां पर आप आप आपास परदान मंतिरी आपास योजना का लाब लेना चाहते हो उसको यहां पर सिलेट क से आपको टिक कर देना है, तो यहां पर Honor वाले आपसर पर हम क्लिक करेंगे, उसके बाद यहां पर आपको अपने Family Detail को फिलप करना है, जो आपकी Family Detail है वो यहां पर आपको एक-एक करके add कर लेना है तो सबसे पहले यहाँ पर जो family member है उसका नाम fill up करेंगे उसके बाद यहाँ पर जनन्तिती को select करेंगे उसके बाद यहाँ पर उसका relation को select कर लेना है relation को select करेंगे उसके बाद यहाँ पर gender को select करना है फिर उसके अधा नंबर को fill up कर देना है फिर उसका यहाँ पर website को fill up कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको add वाले आपसनल पर click करके उसको add कर लेना है इसी प्रकार आपके जितने भी family member है उसको एक एक करके आप add कर सकते हो उसके बाद यहाँ पर नीचे scroll करेंगे फि विबरंट को दे देना है जो आपका bank account number है तो सबसे पहले यहाँ पर फिलप करना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपने bank account की पुष्टी करना है दुबारा से फिलप करना है फिर यहाँ पर जब आप detail फिलप कर दोगे उसके बाद यहाँ पर अपने जाएगा इसी प्रकार जब आप यह detail फिलप पर दोगे उसके बाद यहाँ पर अगर आपने इनी ओजनाओं के तहट किसी भी ओजना का लाब उठाया है तो आपको yes कर देना है तो यहाँ पर आपको no कर देना है अगर किसी ने उठाया हो तो उसको yes कर दीजिए जब यह detail बाद यहाँ पर आपको सुरच्चित कर देना है तो जब सुरच्चित कर दोगे तो आपका data save हो जाएगा तो जब आप इसको submit कर दोगे तो आपका जो भारा में वो state level या district level पर भेज दिया जाएगा उसके बाद यहाँ से जब approval हो जाता है तो जो आपका नाम है वो आपक कैसी लगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहन बनने मत